हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आज आपका एक और नई वीडियो में। तो आज जो हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं वो है Pulse Oximeter दोस्तों। तो ये मैंने फ्लिपकार्ट से मंगाया है, जैसे कि आप बॉक्स को देख सकते हैं, ये मैंने फ्लिपकार्ट से मंगाया है और किस कंपनी का मैंने मंगाया है ये मैं आपको बताता हूँ और पूरी आपको मैं जानकारी दूंगा। यदि आपको कोई oximeter लेना है, क्योंकि कई बार कंफ्यूज हो जाता है इंसान कि मुझे कौन सा लेना चाहिए कौन सा नहीं लेना चाहिए। तो सबसे पहले मैं इसको अनबॉक्स कर लेता हूँ दोस्तों, मैं इसे खोल लेता हूँ और मैं आपको बताता हूँ इसकी पूरी जानकारी और आपको कौन सा लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, क्योंकि मैं भी बहुत कंफ्यूज था। जब मैंने लिया और बहुत सारे चेक करे शॉप पर जाके, तब मैंने एक सोचा कि आप ऑनलाइन से मंगा लें, क्योंकि ऑनलाइन जो है हमें सस्ता पड़ जाता है और अच्छा भी रहता है, हमारा रिटर्न पॉलिसी भी उसमें अच्छी रहती है, सब कुछ ठीक रहता है। तो देखिए मैं इसको अनबॉक्स कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं बॉक्स काफ़ी अच्छा है। और ये जो oximeter है दोस्तों, ये है Microtek का। तो Microtek का आपने सुना होगा, बहुत ही ज़्यादा ये Pulse Oximeter चलते हैं, कोरोना टाइम पर सबसे ज़्यादा ख़रीदे गए हैं। और ये जो जिस मैंने प्राइस में मंगाया है दोस्तों, ये काफ़ी सस्ता मुझे मिल गया है, क्योंकि यही मैं शॉप से लेता हूँ तो मुझे बहुत महंगा पड़ता है। ये आप मार्केट में देखेंगे या ऑनलाइन देखेंगे तो काफ़ी कंपनी आपको देखने को मिल जाएगी, जैसे डॉक्टर ट्रस्ट है, बी पी एल है और बहुत सारी कंपनियाँ इंटेक्स वगैरह भी मिलती हैं। तो आप देखेंगे, लेकिन वो क्या है, उनका प्राइस बहुत ज़्यादा रहता है, लेकिन काम एक ही करती है। अब आप इसका प्राइस देखिए, इसकी जो एम आर पी दी हुई है वो ग्यारह सौ उनतीस रुपये दी गई है, लेकिन ये मुझे जो पड़ा है वो है चार सौ दस रुपये का ऑनलाइन। तो आप भी ऐसे ले सकते हैं, कई अलग-अलग प्राइस आता है अलग-अलग फ्लिपकार्ट से। जैसे आप, मैं लिंक दूंगा आपको, ओपन करेंगे तो आपको ऐसे अलग रेट में मिलेगा, ऐसे अलग रेट में मिलता है। तो प्राइस तो सभी का ज़्यादा होता है, लेकिन जो इसकी कीमत है वो कम होती है। तो बाकी बस थोड़ा सा जो है आपको इसकी प्लास्टिक थोड़ी मजबूत मिल सकती है, बाकी काम सेम टू सेम रहता है, उसमें कोई अंतर नहीं रहता, मैंने चेक कर चुका हूँ। तो आप यदि लेना चाहें तो ये Microtek का बहुत ही अच्छा है और मैं इसको आपको पूरा चेक करके बताऊँगा। और यदि आपके पास एक बीपी मशीन है तो उसमें भी पल्स रेट बता देता है। तो देखिए इसमें सारी जानकारी दी है कि वन बटन ऑपरेशन है, ये वन बटन से सिर्फ एक बार बटन दबाना है और ये हमारी पल्स बता देगा। और इसमें टेक्निकल पैरामीटर्स हैं, तो आप देख सकते हैं Display Type इसमें बताया गया है, पावर, एस पी ओ टू, जो भी ऑक्सीजन वाला जो भी है, अभी चालू करूँगा तो मैं आपको पूरा बताऊँगा। और आप देख सकते हैं तो काफ़ी छोटा बॉक्स है और बहुत ही मतलब दिखने में तो बहुत अच्छा है। और Microtek का मैंने बहुत नाम सुना है, बहुत लोग ख़रीदते हैं इसको। तो चलिए मैं इसको जो है अनबॉक्स कर लेता हूँ। तो सबसे पहले देखिए मैं खोलता हूँ इसको। तो सबसे पहले तो हमें जो है ये Pulse Oximeter देखने को मिलता है, तो इसे जो है हम निकाल लेंगे दोस्तों। तो आप देख सकते हैं इसकी डिज़ाइन जो है काफ़ी अच्छी लग रही है, थोड़ा हल्का है ये, इसके साथ सेल नहीं मिले हैं, सेल जो है हमें अलग से लगाने पड़ेंगे, तो सेल इसके साथ नहीं आए हैं ऑनलाइन। तो मैं आपको दिखा देता हूँ पास से। देखिए इसकी जो डिज़ाइन है काफ़ी शानदार है। इधर पीछे जो है हमारे सेल लगेंगे, इसमें दो सेल भी आपको कौन से लगाना मैं आपको बता दूंगा, क्योंकि कई हम लोकल सेल भी लगा लेते हैं तो वो कोई मतलब के नहीं होते हैं।
तो आप देख सकते हैं इसमें जो है सिर्फ एक पावर बटन दी गई है, बाकी और कुछ भी नहीं है। तो देखिए बहुत ही आसानी से ये जो इसमें स्प्रिंग दिया हुआ है तो ये खुल जाता है, हम आराम से इसमें अपना फिंगर रख के इसमें चेक कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं इसमें जो आपको दिख रहा होगा अंदर की तरफ थोड़ा सा वाइट वाइट दिख रहा होगा, इस ये सेंसर है, यहाँ भी सेंसर होता है और एक ऊपर भी सेंसर होता है। ये देखिए दोनों तरफ इसके सेंसर दिखे हुए हैं। तो ये जो हमारे इसमें जो चिप लगी हुई है वो आराम से हमारी जो Pulse Oximeter आराम से चेक करके इसमें बता देती है। और हमारा एस पी ओ टू जो ऑक्सीजन का लेवल कितना है, पी आई कितना है, वो सब मैं आपको बता दूंगा डिटेल में। तो ये देखिए ये हम यहाँ पे सेल लगाएंगे दोस्तों। और बॉक्स में देखिए एक ये भी मिल जाता है हमें, रबर बैंड मिल जाता है, जो कि जो हम Pulse Oximeter में जगह दी हुई है वहाँ पे इसको हम लगा के इसको टांग सकते हैं कहीं पर, ताकि कोई दिक्कत नहीं आएगी हमें, क्योंकि हम कभी ऐसे नॉर्मल रखते हैं तो गिर जाता है, तो हम इसको कहीं टांग भी सकते हैं। ये देखिए इसमें ये छोटा सा जो है इसमें होल दिया हुआ है, तो यहाँ से हम इसको डालकर जो है इसे अच्छे से हम बांध देंगे। तो ये तो मैं आपको बस बता रहा हूँ, ये तो मैं बाद में बांधूंगा इसको। तो ये सर हम बांध के इसको कहीं भी लटका सकते हैं, रख सकते हैं, तो इसमें ज़्यादा कोई दिक्कत आएगी नहीं। तो चलिए इसको हटा देता हूँ मैं, और आपको जो है इसको सबसे पहले तो मैं इसमें सेल डाल के बताता हूँ। तो सेल डालेंगे दोस्तों, ये देखिए डूरा सेल का हम जो है सेल लगाएंगे इसमें, क्योंकि सबसे अच्छे जो सेल होते हैं दोस्तों मार्केट में वो डूरा सेल के होते हैं। तो ये मैं लाया हूँ ख़रीद कर दोस्तों, दो अलग से लाया हूँ क्योंकि ये मशीन के साथ नहीं मिले मुझे। तो चलिए ये सेल जो है मैं इसमें लगा लेता हूँ। ये देखिए आपको किस प्रकार से लगाना है आप देख सकते हैं। इसमें दोनों स्प्रिंग दी हुई है, एक ही साइड दी हुई है, तो आपको जो सेल सही तरीके से लगाना है। तो ये सेल हमने लगा दिए हैं। और इसका जो बॉक्स है दोस्तों वो आराम से लगाना आप, क्योंकि कई बार क्या है थोड़ा सेल उठ जाते हैं इसमें, तो जो है आराम से लगाना। ये देखिए ये आराम से फिट हो गया है, तो आप थोड़ा देख लेना। और इसको जो है हम इसकी जो है पन्नी ये पैक जो दी हुई है इसको निकाल देंगे। और इसके बाद देखिए मैं आपको पूरा चेक करके दिखाता हूँ। तो सेल डाल दिए, इसका थोड़ा वेट बढ़ गया है, तो ठीक है। अब हम जो है इसमें फिंगर रख के और इसको चेक करके मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले मैं आपको एक बार ये पावर बटन दबा कर दिखाता हूँ। देखिए ये Microtek का जो है वो आ रहा है, और ये देखिए इसमें बता रहा है फिंगर आउट, मतलब फिंगर हमें इसमें रखना है तभी ये चालू होगा और बताएगा कि पल्स रेट क्या है। तो मैं आपको बता दूं कौन सी फिंगर हमें रखनी है। ये जो इंडेक्स फिंगर होती है दोस्तों, चाहे आप सीधे हाथ की या उल्टे हाथ की, दोनों हाथों में से आप इंडेक्स फिंगर ही यूज़ करिए, क्योंकि इसमें सबसे सही आपका पल्स रेट जो है दिखाता है। आप और भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन सबसे सही जो है डॉक्टर बताते हैं, तो दोस्तों यही वाला है। तो देखिए अब मैं इसका पावर बटन दबाता हूँ दोस्तों, मैंने जो है इसमें फिंगर रख दी है, तो आप देखेंगे थोड़ा पाँच से दस सेकंड का टाइम लेता है और इसमें बिल्कुल परफेक्ट बताएगा मुझे। इसको आप बैठे तो बिल्कुल जो हाथ बिल्कुल सामने रखें, ना आप ऊपर रखें ना ज़्यादा नीचे रखें, बिल्कुल आपके जैसे यदि पेट पर, पेट के बराबर में हाथ होना चाहिए तो बिल्कुल परफेक्ट पल्स रेट आपकी बताता है। तो देखिए ये पल्स रेट इसने बता दी है, तो 90 पल्स रेट बता रहा है। तो जो हमारी पल्स रेट होती है दोस्तों, आपने देखा होगा 60 से 100 के बीच में होना चाहिए, तो मेरी पल्स रेट बिल्कुल सही है। और एस पी ओ जो टू है वो दोस्तों 90 से 100 के बीच में रहना चाहिए, तो ठीक है अभी। और आपने पी आई देखा होगा, पी आई आप यदि नहीं जानते तो मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों। पी आई का मतलब है Perfusion Index. दोस्तों ये जो है 0.2 से बीस तक होता है। मतलब इसमें ये बताता है कि आपकी जो पल्स रेट है वो मजबूत है या कमज़ोर है, मतलब जो चल रही है किस हिसाब से चल रही हैं। यदि आपका ज़ीरो पॉइंट टू से नीचे है तो थोड़ा सा दिक्कत हो सकती है, वैसे ऐसा होता नहीं है कभी, लेकिन धीरे धीरे इसमें आपने फिंगर जैसे रखते रहोगे और बढ़ता जाएगा उसमें, तो वो सात आठ नौ दस तक भी पहुँच सकता है, बारह भी पहुँच जाएगा, अठारह भी पहुँच जाएगा। तो इतना रहना चाहिए आपकी, उससे पता चलता है कि पल्स कितनी मजबूत है। तो ये देखिए जो मैं आपको बता रहा हूँ इसके बारे में, Pulse Oximeter के बारे में, तो ये काफ़ी ठीक है, देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। अब मैं आपको पल्स एक और तरीके से चेक करके बताने वाला हूँ। जो हमारा बीपी मशीन होता है दोस्तों, इसमें पल्स कितनी आती है ये सही मतलब सही बताता है कि हमारा Pulse Oximeter होना ज़रूरी है। तो इन दोनों में से मैं आपको बता दूँ डिफरेंट क्या होता है। तो मैं इसमें जो है अपना बीपी बता देगा दोस्तों और पल्स भी इसमें बताता है। और अकेला मैं ये Pulse Oximeter भी लगाऊंगा जिसमें पता चल जाएगा कि ये दोनों बराबर है कि ऊपर नीचे है, कि कौन सा गलत बता रहा है कौन सा सही बता रहा है। तो ये जो है मैं इसको लगा लेता हूँ और इसको चालू कर दूँगा। इसमें जो है Pulse Oximeter हमारा सही है या नहीं है, क्योंकि देखिए मैं जो यूज़ कर रहा हूँ बीपी मशीन वो डॉक्टर मोरेपेन की, जो कि बहुत चलती है दोस्तों, इसका नाम चलता है, आपने देखा होगा, रोहित शर्मा भी इसका एड करता है। तो देखिए ये मैंने एक उंगली में ये भी लगा लिया है जहाँ पे Pulse Oximeter वो पल्स बताएगा और यहाँ पे बीपी मशीन भी बताएगी। तो तो आप देख सकते हैं ये जो Pulse Oximeter है इसमें देखिए 96 95 चल रहा है और मेरी एस पी ओ टू भी ठीक है। जो पी आई है देखिए वो धीरे धीरे बढ़ती है, आप थोड़ी देर लगा के रखेंगे तो पी आई आपको बिल्कुल बताएगी कि इससे पता चलता है कि आपकी पल्स रेट जो है कितनी मजबूत है। तो धीरे धीरे ये तो बढ़ती है, इसमें वैसे कभी कोई दिक्कत आती नहीं है। तो देखिए धीरे धीरे जो है इसमें नाइन्टी फाइव, नाइन्टी थ्री ये पल्स हार्ट रेट मतलब जो चल रही है। और धीरे से अभी देखिए मोरेपेन में क्या बता, देखिए नाइन्टी फाइव बता रहा है, इसमें नाइन्टी फाइव बता रहा है, इसमें नाइन्टी वन बता रहा है, तो दो चार का थोड़ा फ़र्क आ जाता है। तो देखिए ये नाइन्टी टू हो गया है, तो बिल्कुल परफेक्ट बता रहा है। मतलब ये हमारी जो माइक्रोटेक की जो Pulse Oximeter है बिल्कुल सही है दोस्तों, क्योंकि देखिए डॉक्टर मोरेपेन का जो बीपी मशीन है मैंने उससे भी आपको चेक करके बता दिया है, तो आप बिल्कुल बेफिक्र होकर ले सकते हैं। आप और भी अच्छी कंपनी है जो आप उसमें ले सकते हैं, जी मतलब जैसा आपका प्राइस हो। यदि आप सस्ता लेना चाहते हैं कि सिर्फ आपको मतलब ज़्यादा कभी ज़रूरत ज़्यादा नहीं पड़ती, तो आप ये माइक्रोटेक का ले सकते हैं, सस्ता भी है, चार सौ दस रुपये का मुझे फ्लिपकार्ट से पड़ा है, तो आप बिल्कुल ले सकते हैं। बाकी और भी कंपनी है, इंटेक्स की कंपनी है, अच्छी अच्छी कंपनियाँ हैं, तो मुझे तो ज़्यादा डिफरेंट लगता नहीं, क्योंकि मैंने सभी में चेक करके देखा तो वो एक ही पल्स बताती है, एस पी ओ टू वही बताती है। एस पी ओ टू में हमें कोई दिक्कत नहीं है, जो ऑक्सीजन हमारे ब्लड में होती है, और पी आई भी बिल्कुल सही बताता है, तो आप बिल्कुल ले सकते हैं।